Canon M50 Mark II के मिनी सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। इस सीरीज़ में आपको Canon M50 Mark II से रिलेटेड छोटे बड़े settings और Canon M50 Mark II में आपको जो भी डाउट्स वगैरह आते हैं, जैसे कि ये कैसे किया जाता है, वो कैसे किया जाता है, हर एक चीज़ आपको बताया जाएगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने camera में timer या फिर शटर काउंट को आप कैसे इनेबल कर सकते हो, कैसे आप उसको ऑन कर सकते हो, कैसे आप उसको सेट कर सकते हो, जिससे आप अपने camera को स्टैंड पर लगा सकते हो और पाँच दस सेकंड का timer सेट कर सकते हो। उसके बाद आप खुद की फोटोज़ को आप खुद ही क्लिक कर सकते हो, या फिर अगर आप एक फैमिली ग्रुप फोटो लेना चाहते हो तो भी आप timer लगा के कर सकते हो। ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ एब्सोल्यूट बिगनर्स के लिए है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब गाइस आपको जो मेरा यहाँ पे camera है वो आपको दिख ही रहा होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपना जो camera है उसको गाइस आपको कर लेना है ऑन। तो यहाँ पे दोस्तों ये अलग अलग मोड्स पे अलग अलग जगह पे यहाँ पे ये सेटिंग जो है ये हो सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, अभी फ़िलहाल हूँ दोस्तों यहाँ पे मैं ऑटो मोड पे। तो ऑटो मोड पे किस तरह से यहाँ पे आप अपना जो timer सेट कर सकते हो ये भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों timer सेट करने के टोटल दो तरीके हैं। एक है दोस्तों कि आप अपने settings के अंदर जाके कर सकते हो, एक डायरेक्टली कर सकते हो, ठीक है। तो दोनों ही मैं आपको बता देता हूँ ताकि आप अलग अलग टाइम पे अलग अलग यूज़ कर पाओ, ठीक है। तो सबसे पहला जो तरीका है दोस्तों वो आपको यहाँ पे मेन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे मेन्यू वाले बटन के ऊपर क्लिक करोगे आपको गाइस यहाँ पे जो ओके का बटन दिख रहा है आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको काफ़ी सारे जो ऑप्शंस है वो आपको देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों यहाँ पे ये जो फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन है, यहाँ पे camera के अंदर आपको फोर्थ नंबर वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। दोस्तों इसके अंदर आपको एक मिलता है ड्राइव मोड, ठीक है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करके यहाँ पे आप टेन सेकेंड्स, टू सेकेंड्स या फिर यहाँ पे कंटिन्यूस का आप यहाँ पे timer सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे फिलहाल हमने यहाँ पे नन पे सेट कर रखा है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे हो गया ये पहला तरीका। अब दोस्तों दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि आपको दोस्तों अभी स्क्रीन के ऊपर कुछ भी यहाँ पे settings वगैरह नहीं दिख रहा होगा जी, लेकिन दोस्तों जैसे आप यहाँ पे इन्फो का जो बटन है आप इसके ऊपर क्लिक करते हो, आपके सामने यहाँ पे कुछ settings आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। दोस्तों आपको यहाँ पे वेट कर लेना है जब तक कि यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ये वाला सेटिंग नहीं आ जाता, ठीक है, तब तक आपको इसके ऊपर क्लिक करते रहना है, ठीक है, इन्फो वाले बटन के ऊपर। जैसे ही ये सेटिंग आ जाएगा आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ से भी आप डायरेक्टली अपना जो timer है गाइस उसको आप सेट कर सकते हो। अगर आपको timer को ऑफ करना है सिंपली आप यहाँ पे सिंगल के ऊपर सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हो गया ये ऑटो मोड की बात। अब दोस्तों अगर आपको यहाँ पे मैनुअल मोड या फिर वीडियो मोड पे अगर आपको अपना जो timer है उसको आपको सेट करना है दोस्तों आप सिंपली यही चीज़ कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपको सेटिंग के अंदर भी दोस्तों यहाँ पे camera वाले ऑप्शन के अंदर यहाँ पे आप सेवेंथ वाले में चले जाते हो दोस्तों यहाँ पे आपको मूवी self timer आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आप वीडियो में सेट कर सकते हो, जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे हम वीडियो मोड पे हैं, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे सिंपली इन्फो वाले बटन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर भी आपको देखने को मिल जाते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे इन्फो के ऊपर क्लिक कर देना है, फिर से एक बार क्लिक करना है और फिर से एक बार क्लिक करते हैं, ठीक है। जैसे आप दो तीन बार क्लिक करोगे आपको यहाँ पे क्यू का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे हो ये वाला सिंबल है दोस्तों timer का, यहाँ पे ऑफ लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप timer को आप वीडियो में सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है, मैनुअल वीडियो मोड में। अगर दोस्तों यहाँ पे आ जाते हो आप मैनुअल फोटो मोड में, तो यहाँ पर भी आपको timer आपको देखने को मिल जाता है। सेम उसी तरीके से आपको क्यू के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप अपना जो timer है उसको आप यहाँ पे सेट कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे settings के अंदर भी जाके अपना जो timer वगैरह है उसको गैस यहाँ पे आप ढूंढ के सेट कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो यहाँ पे सिक्स नंबर पे दिया गया है। तो दोस्तों टोटल आपको करना क्या है कि ये वाला जो सिंबल है ये timer का, ये आपको ढूंढना है। जैसे ही आपको मिल जाता है आपको हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा कि किस तरह से आपको अपना जो timer है उसको आपको सेट करना है, ठीक है। मेन चीज़ आप ये याद रख लेना कि बस ये जो settings है ये आने के लिए आपको इन्फो का जो बटन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना होता है। दो तीन बार अगर, अगर आप क्लिक करोगे तो आपको क्यू का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एक सेकेंड, वीडियो अभी एंड मत करना क्योंकि मैं आपको एक ज़रूरी चीज़ बताना चाहता हूँ। timer को लगाने के बाद अगर आप अपने camera पे शटर बटन को क्लिक करते हो तो दोस्तों आपका सब्जेक्ट जो है वो focus में नहीं रहेगा, यानी कि आप focus में नहीं रहोगे। लेकिन दोस्तों मेरे पास इसका सोल्यूशन भी है। आप अपने camera में timer को सेट करने के बाद आप अपना जो मोबाइल फ़ोन है उसको आप camera के साथ रिमोटली कनेक्ट कर सकते हो। अब ये कैसे कनेक्ट करना है ये मैंने पहले ही आपको एक वीडियो में बता रखा है। अब दोस्तों कनेक्ट करने के बाद आप क्या कर सकते हो कि आप अपना जो camera है उसका जो शटर है आप अपने फ़ोन के साथ ही क्लिक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप अपने फ़ोन में क्लिक करोगे आपका जो camera है उसकी जो timer है वो चालू हो जाएगा। वीडियो के एंड में मैं बस इतना कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल पे हो चुके हैं 300 प्लस सब्सक्राइबर्स, तो थैंक यू सो मच. और बाकी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर ही दोगे। सो गाइस मिलता हूँ आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।